तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जो यूट्यूब पे पहली बार अपलोड होगी। जी हाँ दोस्तों, रिसेंटली मैं गई थी लखनऊ और वहाँ पर मैंने कोरमा ट्राई किया था। उसे खाने के बाद मुझे बेहद पसंद आया। फिर मैंने सोचा क्यों ना इसे वेज तरीके से बनाया जाए। तो आज हम बनाएंगे आलू और सोयाबीन का बहुत ही स्वादिष्ट कोरमा। इस रेसिपी को देखकर आप ज़रूर घर पर ट्राई करना, आपको ये पक्का बहुत पसंद आएगा।
तो चलिए आज की नई रेसिपी शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले दोस्तों हमें लेना है हांडी। अब नवाबों वाली जो डिश होती है ना, उसे हांडी में ही बनाया जाता है। लेकिन हांडी में क्यों बनाया जाता है, इसका रीज़न आप मुझे बताएंगे। जो लखनऊ वाले होंगे ना, वो तो पक्का बताएंगे। तो हांडी में मैंने तेल डाला है, इसमें डालेंगे प्याज। तो दो बड़ी प्याज को मैंने स्लाइस कट करके डाला है क्योंकि हमें इसे फ्राई करना है। अगर आप ज़्यादा ऑयली नहीं खाना चाहते हैं तो इसे आप एयर फ्राई भी करेंगे तब भी प्याज फ्राई हो जाएगी। अगर आपको रेसिपी चाहिए तो कमेंट में यस ज़रूर लिखना। जैसे ये हल्की ब्राउन होने लगे, हमें इसमें काजू और थोड़े मखाने डालने हैं। दोस्तों काजू और मखाने से इसमें काफ़ी ज़्यादा रिच फ्लेवर आएगा और जो हमारी ग्रेवी है इसे एक टेक्सचर आएगा जो बहुत ही अच्छा रहेगा। अच्छे से प्याज, मखाने और काजू को हमें फ्राई कर लेना है। दोस्तों ये रेसिपी बहुत ज़्यादा अच्छी है, प्लीज़ घर पर ट्राई ज़रूर करना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और अब हमें इसे निकाल लेना है। निकाल कर हमें अब जो हमारे हांडी है ना, इसमें थोड़ा सा देसी घी डालना है। आप नहीं डालना चाहते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं। अब इसमें मैंने लिया है तेज़ पत्ता, काली मिर्च, हरी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग। साथ ही डालेंगे जीरा, दालचीनी, स्टार फूल और थोड़ा सा मैंने इसमें ऐड किया है जावित्री। और अब डालेंगे साबुत आलू। अगर आपके पास छोटे आलू हैं तो आप उसी का ही इस्तेमाल कीजिएगा, उसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। बट मेरे पास बड़े आलू थे तो मैंने उसके दो टुकड़े किए हैं। तो यहाँ पर मैंने ये आलू डाल दिए हैं। अब डालेंगे मसाले। तो दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ी सी हल्दी पाउडर और डालेंगे टमाटर। वैसे टमाटर नहीं डालते हैं बट मैंने इसमें डाला है एक बड़ा टमाटर। अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और दही तो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, इसमें दही ज़रूर डालिएगा। भीगे हुए मैंने डाले हैं Soya chunks और इसे मिक्स करना है। दोस्तों हमने कई बार चिकन, मटन या पनीर का कोरमा खाया है, लेकिन क्या आपने आलू और सोया का कोरमा खाया है? नहीं ना। तो ये यूट्यूब पर पहली बार अपलोड हो रही है रेसिपी और यकीनन बहुत टेस्टी लगती है। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है, मसालों को भूनना है ऑयल सेपरेट होने तक और इसे ढककर पकाना है पाँच मिनट के लिए।
तब तक हम प्याज को पीस लेते हैं, क्योंकि प्याज ठंडी हो चुकी है और प्याज ठंडी होती है तो वो अच्छे से क्रश हो जाती है। तो यहाँ पर हमने मिक्सर का जार ले लिया है और इसमें हम इसे डालकर सूखा पीसेंगे। जैसे हम इसे पीसेंगे ना, इसमें एक बहुत ही बढ़िया दानेदार टेक्सचर आएगा, जिससे हमारी ग्रेवी में वो कोरमे वाला टेक्सचर आएगा जो आप लखनऊ में या दिल्ली में खाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, बहुत अच्छे से सारी चीज़ें पक चुकी है, मतलब भून चुकी है। अभी आलू पूरे तरीके से नहीं पके हैं दोस्तों, बस जो मसाले और जो दही थे ना वो बहुत अच्छे से इसमें पक चुके हैं और सोया में मसालों का फ्लेवर भी आ चुका है। अब इसमें डालेंगे हम पानी। पानी डालकर हमें इसे मिक्स करना है और अब हमें इसे पकाना है। तो आलू को हमें अच्छे से पकाना है और धीमे धीमे आंच पर जैसे आलू पकता है ना, इसका टेस्ट उतना ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो ढककर हमने सात से आठ मिनट के लिए इसे पकाया है। दोस्तों इसी प्रोसेस से आप मटन कोरमा, चिकन कोरमा, पनीर कोरमा भी बना सकते हैं। पनीर कोरमे की जो रेसिपी है थोड़ी चेंज है, क्योंकि पनीर को इतनी देर नहीं पकाया जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कलर आप देखिए, टेक्सचर देखिए, ज़बरदस्त आ रहा है। और कोरमे की खास बात यही है कि इसे धीमे धीमे आंच पर अच्छे से भून भून कर पकाना चाहिए। तो ये देखिए ऑयल बहुत अच्छे से सेपरेट हो चुका है और आलू जो है ना वो 90% कुक हो चुके हैं। अब हमें इसमें ये जो प्याज हमने क्रश करके रखी है ना वो डालेंगे, साथ ही कसूरी मेथी, थोड़े से मखाने हम और डालेंगे, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका भी। और साथ ही डालेंगे garam masala, थोड़ी सी हरी मिर्च डालिएगा। नॉनवेज डिश में लास्ट में हरी मिर्च डालने से उसकी जो फ्रेशनेस है ना वो बहुत अच्छे से आती है। साथ ही हरा धनिया डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। तो दोस्तों जो हमने प्याज डाली है ना, साथ ही हमने मखाने और काजू भी डाले हैं इसमें। तो अब देखिए जो हमारी ग्रेवी है ना वो कैसे बनेगी। तो बहुत ही यूनिक रेसिपी है। रिसेंटली मैं लखनऊ गई थी और वहाँ पर मैंने कोरमा ट्राई किया था, तभी मेरे माइंड में एक बात आई कि क्यों ना हम इसे वेज वर्जन आलू के साथ बनाया जाए। तो अब इससे मैंने देखिए पानी डाल दिया है। अब हमें ग्रेवी के साथ आलू को अच्छे से पकाना है। तो मैंने पानी डाला है और इसे ढककर फिर से हम पाँच मिनट के लिए पकाएंगे ताकि आलू अच्छे से पक जाए। ये देखिए दोस्तों बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और लास्ट में जब हम वो फ्राई की हुई प्याज डालते हैं ना तो उसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। लेकिन हम इसमें एक चीज़ और डालेंगे जो कोरमे में जाती ही जाती है।
तो अब दोस्तों हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा kewda वाटर। ये kewda वाटर है जो बिरयानी में यूज़ किया जाता है, जिससे सब्ज़ी में एक बहुत ही नवाबी या फिर एक बहुत ही उम्दा टेस्ट आता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, बस थोड़ा ही डालना है हमें। और अब इसे मिक्स करना है और खुला रखकर बस दो से तीन मिनट के लिए हम और पकाएंगे। और फिर देखिए जो हमारा आलू सोया का जो कोरमा है, इसका टेक्सचर, इसका कलर बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त हो चुका है। अब हम इसे सर्व करेंगे। तो दोस्तों ये देखिए, जैसे ही मैं इसे सर्व कर रही हूँ ना, आप यकीन मानिए दोस्तों, खाने में ये इतना गज़ब का लग रहा था। इसे आप नान और पराठे के साथ खाएंगे ना तो इसका तो कोई मुकाबला ही नहीं रहेगा। ये इतना ज़्यादा अच्छा लगता है। मैंने इसे बाद में कढ़ाई में भी सर्व किया था और रेस्टोरेंट में इसे कढ़ाई में या ऐसे ही डिश में दिया जाता है जिसके ऊपर थोड़ी सी हरी धनिया और हरी मिर्च डाली जाती है। और आलू जिस तरीके से पके हैं ना, इतने सॉफ्ट और इतने फ्लेवरफुल हो चुके हैं कि खाने में ना बहुत मज़ा आता है। तो आप ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको इसका टेस्ट कैसा लगा। बनाने में ये सबसे आसान है, लेकिन बहुत अच्छी रेसिपी है। बहुत सारे लोग मुझे पक्का पता है पूछेंगे कि आपने कौन सी कंपनी की हांडी ली है, तो मैंने अगारो कंपनी की हांडी ली है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिए और ऐसे ही नई नई रेसिपीज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।